नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम जानेंगे फोर्स पंप के बारे में कि फोर्स पंप क्या होता है और किस प्रकार से यह काम करता है। तो उससे पहले चैनल पर नए हैं तो एक बार सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा दें। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड्स बात करते हैं अपने टॉपिक की तरफ कि फोर्स पंप। तो सबसे पहले जानते हैं पंप के बारे में कि पंप किसे कहते हैं। पंप एक ऐसा उपकरण होता है जो कि लिक्विड को एक स्थान से दूसरे स्थान पर प्रेशर के माध्यम से पहुंचाने का काम करता है, तो उस यंत्र को ही पंप कहा जाता है। जब भी किसी भी स्थान के ऊपर फायर होती है तो उस आग को बुझाने के लिए पानी की आवश्यकता होगी और पानी को प्रेशर से एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाने के लिए किसका यूज लेते हैं, पंप का। तो इस प्रकार से पंप के माध्यम से लिक्विड को एक स्थान से दूसरे स्थान पर अग्नि दुर्घटना स्थल तक पहुंचाया जाता है और उसके माध्यम से जो पानी मिलता है उसके द्वारा फायरमैन फायर फाइटिंग करके आग को बुझाने का काम करता है। तो उस यंत्र को ही, उस इक्विपमेंट को ही किसके नाम से, पंप के नाम से जाना जाता है। फायर के अंदर पंप मुख्य रूप से तीन प्रकार के होते हैं। पहला पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप, दूसरा सेंट्रीफ्यूगल पंप और तीसरा होता है जेट इजेक्टर। ये जो है फोर्स पंप वो पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप का ही प्रकार है। पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप की मैं बात करूं तो force pump, lift pump, rotary pump, semi rotary और प्लंजर पंप, ये सभी जो पार्ट हैं, सभी जो प्रकार हैं वो पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप के ही होते हैं। तो जानते हैं फोर्स पंप के बारे में। कुछ इस प्रकार का एक पंप होता है फोर्स पंप, इस प्रकार का। इस फोर्स पंप के यहां पे ये जो स्थान है, इस स्थान पर पिस्टन लगा होगा, इसको बोला जाता है पिस्टन के नाम से। और ये जो पार्ट है, ये इस पार्ट को जाना जाता है सिलेंडर के नाम से। सिलेंडर के नाम से जिसको जाना जाता है। यहां से जो पानी है वो इन होता है और इस स्थान से आउट होता है, तो इसको बोला जाता है इनलेट और इसको बोलते हैं आउटलेट।
सबसे पहले क्या होगा, ये जो पिस्टन है फोर्स पंप का, जो ही पिस्टन नीचे की तरफ आएगा तो नीचे की तरफ आने के बाद में फिर ऊपर की तरफ जाएगा। तो इस सिलेंडर के अंदर ये जो पार्ट है इसको सिलेंडर के नाम से जाना जाता है। इस सिलेंडर में जो भी एयर भरी हुई है, हवा जो भरी हुई है, उस हवा को पिस्टन अपने साथ ऊपर खींच करके बाहर निकाल देता है। इस प्रकार से यहां से जितनी भी एयर भरी होगी, हवा जो होगी वो बाहर निकल जाएगी और बाहर निकलने के बाद में जो पानी है वो धीरे-धीरे ऊपर की तरफ आना शुरू हो जाता है। फिर जो ही पिस्टन नीचे की तरफ दबाव दिया जाएगा तो जो पानी है वो धीरे-धीरे आगे की तरफ जाना शुरू हो जाता है। फिर दोबारा इसमें हवा को बाहर निकालता है और फिर दोबारा से पिस्टन नीचे की तरफ चोट मारता है। इस प्रकार से इसके अंदर निर्वात बन जाता है। इस कारण से इसमें निर्वात बन जाता है, हवा कंटिन्यू बाहर निकलती रहती है और पानी जो है आगे की तरफ बढ़ता रहता है इस प्रकार से। तो इस प्रणाली को जो यूज ली गई वो कौन से पंप की होती है? फोर्स पंप की। जो फोर्स पंप है वो एक पिचकारी के रूप में काम करता है। जिस प्रकार से हम पिचकारी भरते हैं पानी की, सेम उसी प्रकार से फोर्स पंप काम करता है। सबसे पहले पिस्टन आएगा, पिस्टन जो ही नीचे की तरफ दबाव देगा इसके अंदर एयर जो है वो ऊपर की तरफ बाहर खींच करके निकाल देता है और इस प्रकार पानी जो है धीरे-धीरे आगे की तरफ बढ़ता रहेगा। इसके कारण कंटिन्यू एयर को ये बाहर निकालता है और इसमें निर्वात बनना शुरू हो जाता है, जिसके कारण पानी इनलेट से आता है और आउटलेट की तरफ बाहर निकल जाता है। इस प्रकार हम किसी भी स्थान से पानी निकालने का काम करते हैं। तो यह होता है फोर्स पंप। फोर्स पंप के बारे में अच्छे तरीके से हमने जाना कि किस प्रकार से काम करता है और कौन से पंप का यह प्रकार है। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। इसी प्रकार की इंटरेस्टिंग वीडियो आप तक आती रहेगी। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।